समय आ गया है वापिस किश्किन्दा लोटने का चलो वानर वीरो आगे बढ़ो चलो वानर वीरो चलो आगे बढ़ो कुछ तो करना होगा किन्तो यहां से जा भी नहीं सकता मैं क्या करूं मैं किसी ने महाराज सुग्रिव की मती को फेर दिया है अवश्री किसी आसुरी माया के प्रभाव में है महाराज महाराज विविशन संकित होकर यहां वहांट बुड़ रहे हैं शुक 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 जा प्रभुश्री राम के कार्य में कोई बाधा नहीं आने देगा हनुमान हनुमान हट जाओ मेरे मार्क से इस आसुरी माया के प्रभाव को नश्ट करने के लिए मुझे योग विद्या का सहारा लेना होगा यह दिव आभा असरनिया हो रही है यह क्या है मारा सुग्री पर यह कैसे चाया क्या हो गया था मुझे इस दुष्टमानर के पेज के समक्ष मेरा सम्मोन प्रभाव कम हो गया है प्रतीत हो रहा है जैसे महाराज सुग्रीव की तंद्रा तूट गई हो कहीं मैं वापस लॉटने के लिए नहीं नहीं अवश्य मेरे साथ कुछ हुआ है यह दोनों भही राक्षास है शुबानर का रूप धरण किये हुए इन्हें की अज़ोरी शक्तियों के कारण महारास सुग्रीव आप समोहित हुए थे और अपनी समस्त सेना को वापस लॉटने का आदेश दे रहे थे शुबानर को जाओगे भाग कर कहां जाओगे सखा मुझे समोहित करने का दुस्ता हस किया तुम दोनों ने तुम हमारे बानर युद्दाओं में से नहीं हो अपना वास्तविक रूप धारण करो बताओ कौन हो तो अमा मेरे समक्ष तुम्हारी माया नहीं चलेगी बताओ कौन हो तुम तुम दोनों ने प्रभु श्री राम के वरुद्ध कारे करने के लिए मुझे विवश किया बे तो मेरे मित्र मेरे ब्राता ही नहीं मेरे भगवान है मेरे प्रभु श्री राम के कारे में बाधा डालने का धंड मिलेगा तुम्हें ये दोना लंकेश रामन के खुप्तियार है शुक और शारण थारण इन दुष्टों को यही दंडित कीजिए आहाँ मार दो इने इन दुष्टों को यही दंडित कीजिए मार दो इनने शुमा करेव अनर स्रेस्ट हम तो अपने स्वामी के आदेश का पालन कर रहे थे क्षमा के योग नहीं तुम दोनों असुर तुम्हें तो यहीं समाप्त कर देना चाहिए बंद कर दिजे इनका विभीषण तो क्या रामन भी मुझे एक्षमा मांगकर मेरी शेरन में आए तो शर्नागन धर्म के अनुसार मैं उसे भी आस्विकार नहीं करूगा मैं प्रभू श्री राम की शरन में आना चाहता हूँ प्रभू श्री राम मुझे ख्रमा कर देंगे वो बड़े द्यानों है नहीं, ये दोनों च्छल कर रहे है प्रभू की इस तरह द्यता और उनकी नीती का लाब लेना चाहते हैं दोनों ने, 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 ऐसा नहीं है मैं इन धूर्तों को अब नीती सिखाता हूँ सारा च्छल, सम्मो और माया सदा के लिए भूल जाएंगे ये धूर्त इनका यही अंद कर दो रुक जाओ ये प्रभू श्री राम की शरण मांग रहे हैं ऐसे में हम इनका वद करके प्रभू श्री राम की छवी धुमिल नहीं कर सकते प्रभू, इनके लिए जो निर्ने करेंगे वही मान्य होगा हाँ, प्रभू की सहमती के बिना हम इने खोई शती नहीं पहुचा सकते प्रभू श्री राम तो पूजा में लीन है लक्षण भहिया, अब आप ही बताएए इन तुष्टों के साथ क्या करना है हनुआन जी उचित कह रहे है जब भहिया श्री राम की पूजा और ध्यान संपन्न हो जाएगा समुद्र देव प्रसन्न होकर हमें लंका तक जाने का मार्क दे देंगे तब भहिया श्री राम ही इन दोनों के भाग्य का निर्णे करेंगे तब तक इन दोनों को करी निग्रानी में रखना होगा अब तो हवन सामगरी भी समाप्त हो गई माता किन्तु आपके दर्शन नहीं हुए प्रसन हो जाएए माता निकुमला दर्शन दीजिए मेरे पास जो कुछ है सब आपको समर्पित है हनुमान जी भाया श्री राम की पूजा अपने चरम पर पहुँच रही है किन्तु समुद्र देव पर इसका कोई भी प्रभाव होता दिखाई नहीं दे रहा मैं भी यही सोच रहा हूँ भ्राता लक्षमन अभी तक समुद्र देव ने दर्शन क्यों नहीं दिये माता निकुमला आपको दर्शन देना ही होगा अन्यता आपके इस वर्थ का मात्र जीवन शेश बचा है इसे भी आपको अर्पित किये देता हूँ झाल हूँ मेगनाद, इश्टदेव और देवी अपने भक्त के जीवन के बलिदान से नहीं उसकी भक्ती और श्रद्धा से प्रसन्न होते हैं तुमने सदेव अपनी भक्ती और समर्पन से मुझे प्रसन्न किया है जय माता निकुमला, माता की जय हो माता प्रसन्य हुई तो उसके भक्त का जीवन धन्य हो गया तुम्हारा कल्यान हो वत्स इस बार तुमने विशेश रूप से उग्र पूजा की है मेगनाद क्या विशेश चाहते हो तुम माता मुझे अमर्ता का वर्दान दीजिये वत्स मेगनाद मैं तुम्हारी रक्षा तो कर सकती हूँ किन्तु अमर्ता का वर्दान नहीं दे सकती मात्र स्रिष्टी करता ब्रह्मदेव ही दे सकते हैं ब्रह्मदेव? परंतु माता, ब्रह्मदेव को प्रसन करने के लिए तो वर्षों तक घोर तप करना पड़ता है तुम्हें कदाचित स्मरण नहीं है मेगनाद, जब तुमने देवराज इंद्र को बंदी बना लिया था तब ब्रह्मदेव ने उन्हें मुक्त करने के लिए तुमे एक वर्दान देने का वचन दिया था तुम उसी वचन का लाब उठा सकते हो ब्रह्मदेव शीग्र दर्शन दे कर तुमे इच्छित वर्दान दे सकते हैं माता निकुम्बला, आपने तो मेरी समस्या का सहजी समाधान कर दिया. आपका बहुत-बहुत धन्यवाद, माता. सफल मनुरत आवा. ब्रह्मदेव! ब्रह्मदेव का आवाह नहीं करूँगा मैं. मैं स्वेम ब्रह्मलोग चाऊँगा. और ब्रह्मदेव को अपने बचन के अनुशार मेरा इच्छित वर्द देना ही होगा. अब आपका वियोग मैं एक माह से अधिक नहीं से सकूंगी. यदि उसके पश्चान मुझे आपके तर्शर ना हुए, तो मैं अपने अप्रान प्याँतूंगी. अब आपके तर्शर एक माह से सकूंगी. मैंने प्रार्थना की, मांग नहीं की मैंने शर्दा पूर्वक मिलिती की आदेश नहीं दिया, मैंने पूजा की कठोरता नहीं दिखाई इसलिए उपेख्या की है, सागर ने मेरी अराद्मा थी मेरी पूजा और शर्दा था, कोई सम्मान नहीं है सागर की दृष्टी में यहाँ पर उपस्तित, प्रिक्ष, वानर, पक्षी, प्रिक्ष, आगाश में उपस्तित वो में एक, सब साग्षी हैं, राम की अराद्मा के राम के उस मिनम्र निमेदन के, जिसे तुकरा कर सागर ने अपनी निश्टुरता का परीचे दिया है, धीर से प्रार्थना, कुचिल से प्रेम, निश्टुर से विनती का कोई लाप नहीं होता, उन्हें मात्र भय से बस्त में किया जा सकता है, झाल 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 आज तक इस जगत ने राम की उदार्ता देखी है अब ये निश्टुर सागर देखेगा राम का कोफ सत्य है सागर भय बिनो हो ही न पिती सत्य हाँ उसमाल तुम्हें मेरे कोट का भागी बनना होगा सादर हे निश्चुर सागर बहुत घमंड है ना तुम्हें अपनी इस विशार्था पर सुखा दूगा मैं तुम्हें ब्रमास्त्र के प्रहार से सुखा दूगा मैं तुम्हें ब्रमास्त्र के प्रहार से समुद्र देव ने तो मुझे प्रभू के कारे में सफलता का आशिर्वात दिया था किन्तो ये तो अनर्थ होने जा रहा है क्या करूं मैं? कैसे रोकू प्रभू को? बस प्रभू बस प्रभू प्रभू त्यार दीजिये इस क्रोध को अन्यथा आपकी एक क्रोधा अगनी सागर के साथ साथ इसमें निवास करने वाले सहस्त्रों सहस्त्र निरिह जीवों के जीवन को भी लील जाएगी हाँ बहिया आप जैसे सैयमी महापुरुष को मात्रिस सागर के हट के कारण इस प्रकार टोधित होना शोभा नहीं देता हाँ प्रभू अवश्य ही समुद्र देव की कोई विवश्ता रही होगी इसलिए उन्होंने दर्शन नहीं दिये अन्य था जब मैं माता सीता को ढूनने जा रहा था तो स्वयम समुद्र देव ने आकर मुझे सफलता का आशिरवाद दिया था हम शिग्र ही समुद्र लांगने के लिए कोई अन्य विकल्प ढून लेंगे प्रभू क्षमा प्रभू, क्षमा हे दया के सागर हे करोणा निधान विलंब से उपस्थित होने के लिए मैं क्षमा प्रार्धी हूँ आपको तो ग्याधी है कि प्राक्रितिक स्वभाव के अनुसार कोई सागर को लांग नहीं सकता किन्तो आप समुद्र को लांगे जाने के लिए समुद्र को मार्ग देने का आग्रह कर रहे थे यदि समुद्र अपने स्थान से हटा तो प्रलय की स्थिति उपन हो जाएगी इसका क्या उपाय हो सकता है इसी सोच विचार में लगे होने के कारण से विलंब से उपस्थित उपाया मैं ब्रह्मदेव आप मुझे दिये हुए वचन के रिणी है और उस रिण को उतारने के लिए आपको दर्शन देना ही होगा आपकी एक्षमा प्रांटना तो उचित है किन्तु मुझे अपनी सेना के साथ सागर के पार लंका जाना है यदि ये आपके स्वभाव के विप्रीथ है तो आप ही इसका समाधान बताईए समाधान तो आप साथ ही लेकर आए हैं प्रभू साथ लेकर आए हैं अर्था हाँ अनुमाल आपके मित्र नल नल का जन देव शिल्पी विश्वकर्मा के अंश से हुआ है इसलिए ये शिल्प कौशल में देव शिल्पी विश्वकर्मा के समानी है अता नल कुशलता से सागर पर सेतु बान सकते हैं प्रत्येक समस्या का समाधान होता है केवल धैरे और सही सलाह की आवशक्ता होती है प्रत्येक समाधान होता है